ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं ये है सपा के विधायक इरफ़ान सोलंकी। कानपुर के सीसामऊ से विधायक थे, लेकिन अब पूर्व विधायक कहिए इनको, और इनकी वजह से ही इनकी सदस्यता गई, तो अब सीसामऊ पे चुनाव होना है। लेकिन चुनाव पे नहीं आएंगे, बल्कि ये बताएंगे कि क्या इरफ़ान सोलंकी को लेकर मुख्तार अंसारी की तरह जेल से कोई खबर आने वाली है, क्योंकि जो फैसला हुआ है, जो एक्शन योगी सरकार ने लिया है बीते 24 घंटे में, वो एक्शन इरफ़ान सोलंकी की नींद उड़ा रहा है। और अकेले इरफ़ान सोलंकी नहीं, सपा के सात ऐसे मुस्लिम नेता हैं जिनके होश उड़े हुए हैं। एक एक कर सबके नाम पर आऊंगा, लेकिन सबसे पहले सुनिए कि इरफ़ान सोलंकी को लेकर योगी सरकार ने ऐसा क्या फैसला लिया कि इरफ़ान सोलंकी की जेल में नींद उड़ गई। वो जब अगली पेशी पर जाएंगे तो हो सकता है दोबारा से ये बात दोहराएं कि मेरी जान को खतरा है, क्योंकि योगी सरकार के वकील ने जिस केस में इनको सजा हुई सात साल की, उस केस में योगी सरकार के वकील ने कहा है कि जज साहब, ये सजा तो इनके गुनाहों के हिसाब से काफी कम है, इनको उम्र कैद की सजा मिलनी चाहिए। अब उम्र कैद का मतलब समझिए आप कि जिंदगी भर अगर अदालत ने वो मांग मान ली, योगी सरकार के वकील की दलील मान ली, सबूत अगर योगी सरकार के वकील ने पेश कर दिए कि इनको उम्र कैद की सजा क्यों होनी चाहिए, तो आप समझिए कि ये भी जिंदगी भर जेल से बाहर नहीं आ पाएंगे। अब इनके अलावा और कौन से छह नेता हैं सपा के, उनके बारे में एक एक करके बताते हैं। दूसरे नंबर पे नेता है जाहिद बेग। जाहिद बेग भदोही से विधायक हैं और कैसे कोर्ट में दौड़ते हुए सरेंडर किए उसकी तस्वीर आपने देखी होगी। आप अपने मोबाइल स्क्रीन पर, टीवी स्क्रीन पर यह तस्वीर साफ देख सकते हैं कि जाहिद बेग कैसे दौड़ते हुए नंगे पांव सरेंडर करने पहुंचते हैं। और ये तब होता है जब कोर्ट के बाहर वकीलों और जाहिद बेग के बीच झड़प हो जाती है। वकील और पुलिस के बीच झड़प होती है इस बात को लेकर कि वकील उन्हें कोर्ट के बाहर से गिरफ्तार करना चाहती है, वकील उन्हें चाहते हैं कि कोर्ट के अंदर सरेंडर करें, जबकि पुलिस चाहती है कि बाहर से ही गिरफ्तार कर लें। अब कोर्ट के अंदर सरेंडर नहीं करते, बाहर से गिरफ्तारी होती तो आप समझ सकते हैं कि फिर क्या होता। इसके बाद तीसरे नंबर पे जो नेता है वो है अब्बास अंसारी, मुख्तार अंसारी के बेटे और मऊ सदर सीट से विधायक। अब अब्बास अंसारी की कहानी यह है कि अब्बास अंसारी जेल से निकलना चाह रहे थे, लेकिन अब्बास अंसारी के ऊपर जो मुकदमे लगे थे और अब्बास अंसारी ने जो याचिका डाली थी वो याचिका रद्द हो गई। अब अब्बास के जेल से आन, बाहर आने के दूर दूर तक कोई संभावना फिलहाल नहीं दिख रही है। और योगी सरकार में ये बात बड़ी अच्छे तरीके से देखी जा रही है कि जो भी नेता माफियाओं का समर्थन कर रहा है, चाहे वो खुद माफिया हो, उस पर शिकंजा ऐसे कस रहा है जैसे कि वो बाहर आना भूल जाएगा, आजादी में जीना भूल जाएगा। और आजम खान तो आपको याद होंगे, आजम खान तो जेल के बाहर आकर बाकायदा रोए थे कि जेल में फांसी वाले घर के बगल में मुझे रख दिया था। आजम खान के अलावा दो और बड़े नेता हैं, दो और मुस्लिम नेता ऐसे हैं जिनको लेकर काफी चर्चा यूपी की सियासत में चलती है। इसमें एक बड़े नेता हैं नाहिद हसन, कैराना से विधायक रहे हैं और बड़ी बात यह है कि उनको जेल से छुड़ाने के लिए लंदन में पढ़ रही उनकी बहन जो अभी वहां से सांसद हैं इकरा हसन, वो आई थी छुड़ाने इंडिया और अब चुनाव लड़कर सांसद बन गई। इसके अलावा एक और नेता हैं अब्दुल्ला आजम, आजम खान के बेटे, रामपुर के स्वार सीट से विधायक हैं, लेकिन उनकी जिंदगी भी फिलहाल जेल में कट रही है। और दो दो फर्जी प्रमाण पत्र वाले मामले में जब अदालत में मुकदमा पहुंचा था, दो दो फर्जी पैन कार्ड बनाने का जो केस था, उसमें हालत ये थी कि अब्दुल्ला आजम और आजम खान के वकील को ये कहना पड़ा कि जज साहब कुछ दिन मोहलत दे दीजिए, दस हजार रुपए हमारे पास नहीं है। वो दस हजार रुपए जो हजारों करोड़ मतलब सौ कई करोड़ के मालिक हों आजम खान, जो अपने जमाने में कई करोड़ रुपए तुरंत इंतजाम कर लेते, उनकी आज हालत ये हो गई है कि बेटे और वकील को ये कहना पड़ रहा है कि जज साहब मोहलत दे दीजिए दस हजार रुपए के लिए। तो आप समझिए कि योगी राज में माफियाओं का समर्थन करने वाले सपा के वो नेता जिनका कद सियासत में काफी ऊंचा था, वो आज कैसे रो रहे हैं और जिन लोगों पे इन्होंने जुल्म ढाहे वो कैसे हंस रहे हैं, कैसे सुकून की जिंदगी जी रहे हैं।